गाइस high myopia lenses की बात करें तो पावर यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 से सवा दो सिलेंडर है, यानी कि सिलेंड्रिकल भी बहुत ज़्यादा हाई है। सिलेंडर की गाइस नॉर्मल रेंज मानी जाती है दो सिलेंडर, अगर इससे ऊपर जाता है तो आपको प्राइस लेंस का ज़्यादा देना पड़ता है और यहाँ पर सवा दो है तो 18 से सवा दो आप साढ़े बीस नंबर इसे मान सकते हैं। लेंस गाइस हमने एश का लिया है, वेपर इसका आप देख सकते हैं, इसके सारे फीचर्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये ये इसमें फीचर्स आपको मिलने वाले हैं जो जो भी यहाँ पर दिया हुआ है। एस के लेंसेज गाइस काफ़ी अच्छे हैं, क्वालिटी वाइज होम ब्रांड है, बहुत ही अच्छी है। और इसके बाद यहाँ पर दूसरा लेंस आप देखिए, दूसरा लेंस ये है और ये राइट का है, तो ये अट्ठारह से सवा दो सिलेंडर वाला नम लेंस जो है ये वही है राइट का। और आप एक्सिस देख सकते हो, इसमें एक्सिस का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा ताकि जिसका भी ये चश्मा है उसे बिल्कुल भी परेशानी ना हो। दोनों लेंसेज को आप यहाँ पर देखिए, हमें ये चश्मा इस तरीके से फिट करना है कि क्योंकि इसमें सिलेंड्रिकल भी हाई है, स्पेरिकल तो हाई है ही सही अट्ठारह नंबर, और उसमें सवा दो सिलेंड्रिकल पावर जो है वो भी हाई है। तो एक्सेस बहुत ही ज़रूरी है कि सीधी हो, अगर एक्सेस ज़रा सी भी टेढ़ी हुई घूमी तो वहाँ पर जिसका चश्मा है उसका विज़न गड़बड़ा जाएगा। तो हमें यही चीज़ सबसे ज़्यादा ध्यान रखनी है फिटिंग के दौरान कि एक्सिस बिल्कुल भी ना घूमे। फ्रेम आप देख लीजिए, फ्रेम गाइस प्योर शीट का हमने यहाँ पर लिया है क्योंकि हाई नंबर है तो इसमें हम फ्रेम के साथ समझौता नहीं कर सकते, वरना फ्रेम अगर टूट गया तो जिसका भी ये फ्रेम है उसने इतने पैसे लगाए हैं, वो कस्टमर इतना पैसा लगा करके चश्मा बना रहा है, और अगर वो थोड़े दिन में हमारी लापरवाही की वजह से टूट जाता है, उसे इतना इतनी परेशानी होती है, तो वो सारा की सारी जो है गलती हमारी ही होगी फिर। इसलिए हम फ्रेम अच्छा उन्हें देते हैं शीट का, प्योर शीट का, भले ही वो चाहते हैं कि नहीं हमें तो वो वाला चाहिए, टीआर वाला चाहिए, तो फिर हम उन्हें समझाते हैं कि नहीं इसमें काफ़ी ज़्यादा आपको दिक्कत आएगी बाद में। टीआर में गाइस कभी भी उसको एडजस्ट करना बहुत मुश्किल होता है, अगर वो एक बार लूज़ हो गया तो टाइट नहीं होता है, इसलिए प्योर शीट का लो, वो हमेशा टाइट होता है। अगर ऐसा हाई नंबर आपका है तो, क्योंकि आप इतने पैसे लगा करके इतना महंगा लेंस ले रहे हो और उसमें फिर आपके साथ फ्रेम टूट जाता है तो काफ़ी बुरा लगेगा आपको, आपके इतने पैसे ख़राब होंगे। इसी वजह से कोशिश यही करो कि फ्रेम अच्छा लो, क्योंकि मेन फ्रेम ही है उस वही है जो आपके लेंस को थामे रखेगा। अगर फ्रेम टूट गया तो फिर लेंसेज किस काम के। तो अब पहले हम यहाँ पर राइट का जो है लेंस फिट करेंगे और ये हमने डेमो में ड्रिल किया है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें डेमो लगाना है, जिस भी फ्रेम में फिट करना है उस फ्रेम का डेमो होगा।
और राइट में फिट कर रहे हैं इसलिए उसको राइट की तरफ घुमा करके ही डेमो को लगाएंगे। और इसके बाद हम यहाँ पर इस लेंस को कट करते हैं। तभी तक मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं लेंस के बारे में। देखिए ये एक Lentikular लेंस है। दूसरी चीज़ ये हाई इंडेक्स भी है, 1.67 इंडेक्स में Lentikular लेंस है। और तीसरी बात ये HMC है, हार्ड मल्टी कोटेड लेंस है, इसीलिए इसका प्राइस इतना ज़्यादा है। इसका प्राइस इसी वीडियो में आपको पता चल जाएगा क्या होने वाला है और फ्रेम का प्राइस भी। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा हाई नंबर है और इंडेक्स भी हाई है, तो प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा ही होगा, इसलिए प्राइस को देख करके चौंकने वाली बात नहीं है। प्राइस आपने देख लिया होगा, प्राइस थोड़ा इसका ज़्यादा होगा। और ये इतना जो प्राइस है वो इसीलिए क्योंकि ये हाई इंडेक्स में है। अगर इसको हम हाई इंडेक्स ना लेकर के नॉर्मल इंडेक्स लेते जो भी आता है तो उसमें लेंस थोड़ा मोटा होता और प्राइस देखे तो कम होता, प्राइस उसका 1800-2000 के आसपास होता। और अभी यहाँ पर थोड़ा सा हमने हाई इंडेक्स लिया है, 1.67 लिया है, इसीलिए थोड़ा सा प्राइस इसका ज़्यादा है। तो इंडेक्स बहुत मैटर करता है प्राइस में, इंडेक्स और आपका पावर। और यहाँ पर तो पावर भी ज़्यादा है, तो सिलेंड्रिकल पावर भी ज़्यादा है और स्फेरिकल पावर ज़्यादा है ही, तो इसीलिए इसका प्राइस इतना ज़्यादा गया है। अब ये हमारा लेंस, लेंस कट के रेडी हो गया, बस हमें इसको बफ करके और सीधा फिट करना है। एक बार फ्रेम के साइज़ से देखते हैं कि बराबर है या नहीं। अगर ठीक है तो फिर इसे सीधा बफ करने के बाद हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं। ये इतना मोटा होने वाला है, ये इससे ज़्यादा ये पतला नहीं हो सकता इस इंडेक्स में। अगर आप ले रहे हो सिक्स सेवन में, अगर आप इससे ज़्यादा पतला चाहते हो तो फिर वहाँ पर 1.74 आपको लेना होगा। लेकिन ये भी काफ़ी ज़्यादा पतला है, काफ़ी ज़्यादा, देखिए आप काफ़ी ज़्यादा पतला है। माइनस बीस नंबर है और बीस नंबर लग नहीं रहा है कि बीस नंबर है। देखिए काफ़ी पतला लेंस आपको मिल जाता है HMC में। और अगर आप इसे 1.74 में लेते हैं तो और भी ज़्यादा थोड़ा ये पतला होता है, इससे 10 से 12% और पतला आप उसे मान लीजिए 1.74 में लेते तो। इसी तरीके से गाइस हमारा दूसरा लेफ़्ट का लेंस है, लेफ़्ट का थोड़ा पावर कम है और Lentikular में, लेकिन इतने पावर में आपको फ़र्क ज़्यादा नज़र नहीं आएगा मोटाई में, क्योंकि वो 19-20 तो फिटिंग में ही हो जाता है। अब हमने यहाँ पर गाइस दोनों लेंसेज फिट किए और दोनों की दोनों को देखेंगे एक बार पूरे तरीके से। तो गाइस ये हमारा माइनस बीस नंबर का चश्मा, और देखिए आप कितनी इसकी अच्छी फिटिंग आई है। सबसे बड़ी बात तो कि इसकी मोटाई बिल्कुल भी नहीं दिख रही है, फ्रंट से देखने पर तो नहीं लग रहा है कि इतना ज़्यादा नंबर होगा। और बैक से अगर देखेंगे अंदर की साइड से तो अंदर की साइड से मोटाई आपको इसको दिख जाएगी, इतनी मोटाई इसमें आने वाली है। और बहुत से लोग आपको बोल देते हैं कि 1.67 लीजिए काफ़ी पतला हो जाएगा, तो जो इसकी रियल इसकी थिकनेस है ये यही है। अगर आप इसे थोड़े अच्छे ब्रांड में लेते हो तो हो सकता है थोड़ी और कम हो जाए, और आ, ये भी अच्छा ब्रांड है और इस इतनी तो होगी ही सही। बाकी इसके बाद तो बेवकूफ़ बनाने वाले काम है कि एकदम पतला होगा नहीं होगा, क्योंकि नंबर भी तो देखिए आप, नंबर कितना है, माइनस बीस नंबर है। तो बस वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब।